नमस्कार दर्शकों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। दर्शकों, आज का जो हमारा वीडियो है वो आपके लिए आवश्यक और महत्वपूर्ण हो सकता है। हम लोग बात करने वाले हैं कि आप में से जो भी लोग अंग्रेजी अल्फ़ाबेट के R नाम वाले हैं और जो भी लोग S नाम वाले हैं, तो अगर ये शादी करना चाहते हैं, दाम्पत्य जीवन में आना चाहते हैं या फिर प्रेम संबंध यानी कि लव लाइफ में आना चाहते हैं, तो इनको संबंध में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। अगर संबंध में आते हैं तो संबंध अच्छा होगा या बुरा होगा, ये सवाल बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए। परंतु उससे पहले क्या करना है, आपको वीडियो को लाइक कर देना है, Yt Purushottam को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो के नीचे में आपको अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि जो भी R नाम वाले लोग होते हैं इनका स्वभाव कैसा होता है, व्यक्तित्व कैसा होता है और इनकी जीवनी कैसी होती है। मित्रों, R नाम वाले जो भी लोग होते हैं वो लोग स्वभाव से बहुत ज़्यादा शांत और गंभीर होते हैं। ये लोग कभी भी अपने जीवन में किसी भी काम को करने में जल्दबाजी नहीं करते हैं। ऐसे बहुत लोग होते हैं जो किसी काम को करने में जल्दबाजी बहुत करते हैं, परंतु जो भी R नाम वाले लोग होते हैं इनको जल्दबाजी शब्द पसंद ही नहीं होता है। काम करना है तो काम करेंगे, परंतु काम करने से पहले उस काम के बारे में सारी बातों को पता करेंगे। उस काम में क्या अच्छी बातें हैं, क्या बुरी बातें हैं, उस काम को करने से क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा, सारी बातों पर विचार करते हैं और विचार करने के बाद ही किसी भी प्रकार का कोई भी फैसला करते हैं। मित्रों, आमतौर पर क्या होता है, इस नाम के जो लोग होते हैं वो शांत होते हैं, जल्दी गुस्सा नहीं करते हैं, परंतु अगर किसी भी कारण से गुस्सा कर जाते हैं, क्रोध कर जाते हैं, फिर इनके क्रोध को शांत करने में समस्या बहुत होती है और इनका जो क्रोध होता है वो जल्दी शांत नहीं होता है और ऐसे वक्त में इनको अपने संबंध में फिर समस्या का सामना बहुत करना पड़ता है। आमतौर पर ये क्रोध नहीं करते हैं, लेकिन जब क्रोध कर जाते हैं तो क्रोध को शांत नहीं करते हैं। जब क्रोध आ गया तो उस क्रोध में बहुत समस्याएं बढ़ जाती है, जो परेशानियां होती है वो बहुत बढ़ जाती है और ऐसे वक्त में समस्या का सामना अवश्य करना होता है। इसके अलावा R नाम के जो भी लोग होते हैं वो दाम्पत्य जीवन में, प्रेम जीवन में, पारिवारिक जीवन में या अपने जीवन के हर संबंध में बेहद ईमानदार और वफादार होते हैं और कभी भी अपने संबंध में किसी भी इंसान के साथ में कोई भी छल कपट करना, किसी को धोखा देना बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं और अपने संबंध में बेहद ईमानदार होते हैं। अगर वहीं S नाम वालों की बात करें तो S नाम के जो भी लोग होते हैं वो लोग थोड़ा अलग प्रकार के होते हैं। इनको किसी भी काम को करने में बहुत जल्दबाजी होती है। अगर कोई काम करना है तो सोच विचार नहीं करते हैं और जल्दबाजी में कोई काम कर जाते हैं और ऐसे वक्त में इनको समस्या का सामना भी करना पड़ता है। इस नाम के जो लोग होते हैं वो थोड़े क्रोधी मिजाज के होते हैं, बहुत जल्द गुस्सा कर जाते हैं और ये जब भी गुस्सा करते हैं तो अपने क्रोध के सामने में, अपने गुस्से के सामने में किसी भी इंसान की बातों को, किसी भी इंसान के विचारों को ये लोग महत्व नहीं देते हैं और ऐसे वक्त में इनके संबंध में इनको समस्या का सामना करना पड़ता है। परंतु इस नाम के जो भी लोग होते हैं वो अपने परिवार के प्रति बहुत समर्पित होते हैं और कभी भी अपने घर परिवार में जो घर के लोग हैं उनसे अपने संबंध को बिगाड़ने का प्रयास बिल्कुल भी नहीं करते हैं। मित्रों, अभी हमने R नाम वालों के बारे में जाना और जो S Naam Wale Log होते हैं हमने इनके बारे में भी सुना और इन दोनों के बारे में इतनी बातों को जानने के बाद अगर हम ये जानना चाहें कि आप शादी करें, प्रेम संबंध में आए या नहीं आए, तो अगर शादी करते हैं तो आपका संबंध अच्छा और मजबूत होगा और संबंध में कहीं कोई समस्या बिल्कुल भी नहीं होगी। मित्रों, उम्मीद करता हूँ सारी बातें स्पष्ट हो चुकी होगी। अगर आपके मन में कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। श्री राधे।